नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज के दौर में टेक्नोलॉजी की जानकारी और उपयोग बहुत ही ज़रूरी हो गया है। इससे हमारे जीवन में बहुत सारे सकारात्मक बदलाव आए हैं और इसका हमारी जीवन शैली पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा है। संप्रेषण और संचार से लेकर बेहतर परिवहन, सुरक्षा और स्वास्थ्य देखभाल तक टेक्नोलॉजी ने विभिन्न क्षेत्रों में क्रांति ला दी है। शिक्षा के क्षेत्र में भी विशेष रूप से कोविड 19 महामारी के दौरान हम सबने देखा कि कितना परिवर्तन हुआ। स्कूल बंद होने से महामारी के दौरान दूरस्थ शिक्षा यानी डिस्टेंस एजुकेशन ने टेक्नोलॉजी का भरपूर योगदान रहा। इसने हमें सूचना और संचार टेक्नोलॉजी, जिसे हम सब आईसीटी के नाम से जानते हैं, द्वारा सीखने और पारंपरिक सीखने सिखाने की विधियों के एक सफल विकल्प के रूप में सोचने पर विवश कर दिया। साथियों, हम सबने ये अनुभव किया होगा कि सीखने की मिश्रित पद्धति यानी ब्लेंडेड लर्निंग हर उम्र और स्तर के बच्चों के बीच एक बेहतर विकल्प के रूप में उभरा है। यह सभी के लिए, विशेषतः देश के दूरगामी और मुश्किल क्षेत्रों में रहने वाले हर छात्र तक समान गुणवत्ता की शिक्षा को सुनिश्चित करती है। हम जानते हैं कि नई तकनीक को अपनाना आपके लिए इतना सरल नहीं है और अचानक इन बदलाव आने के कारण आपके लिए कई चुनौतियाँ भी खड़ी हो गई हैं, परंतु फिर भी हमारे अनुभवों ने आईसीटी को भविष्य में आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए इस विधि पर पुनर्विचार करने के लिए प्रेरित किया है। हाल ही में आई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने भी शिक्षा में टेक्नोलॉजी के महत्व पर काफ़ी जोर दिया है। इस शिक्षा नीति में आईसीटी का उद्देश्य शिक्षण की प्रक्रिया को बढ़ावा देकर शिक्षा की उपलब्धता में सुधार के अलावा विभिन्न हितधारकों को सीखने के भरपूर अवसर प्रदान करना भी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आइए जानते हैं कि अब तक के नीति दस्तावेजों में कक्षा तीन से पाँच तक विशेष रूप से विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा के क्षेत्र में सीखने की परिकल्पना कैसे की गई है। 1975 के 10 वर्षीय स्कूली पाठ्यक्रम के अनुसार प्राथमिक स्तर पर विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को एक समग्र विषय के रूप में पर्यावरण अध्ययन नामक विषय के द्वारा पढ़ाने की संस्तुति की गई।
इसने कक्षा एक और दो में इसे एक शिक्षक संदर्शिका के माध्यम से एकीकृत किया गया, परंतु कक्षा तीन से पाँच तक इसे अलग विषय के रूप में पढ़ाने की बात की, जिसमें ईवीएस एक यानी प्राकृतिक विज्ञान और ईवीएस दो यानी सामाजिक विज्ञान द्वारा शामिल किया गया। प्राथमिक स्तर के छोटे बच्चों पर पाठ्यचर्या के बोझ को कम करने के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2000 ने पर्यावरण अध्ययन यानी ईवीएस को एक समेकित विषय के रूप में पढ़ाने की संस्तुति की और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 ने भी इसका समर्थन किया। हालाँकि एकीकृत पहलू को मजबूत करने के लिए इसने टॉपिक आधारित दृष्टिकोण की अपेक्षा थीम आधारित दृष्टिकोण की अनुशंसा की। इस बदलाव द्वारा बच्चों को विषय संबंधी संकल्पनाओं एवं सरोकारों को समग्र रूप से देखने की व समझने की सक्षमता पर बल दिया गया। स्कूली शिक्षा के लिए नई राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2023 में भी शिक्षा के समग्र, एकीकृत, प्रयोगात्मक और खोजपूर्ण दृष्टिकोण पर जोर दिया है। इससे विभिन्न अवधारणाओं जैसे भारतीय ज्ञान, कला शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा और मूल्य शिक्षा के बारे में सीखना आदि विषयों पर बल देने की आवश्यकता पर भी बात की गई है। विभिन्न शोध अध्ययनों ने पर्यावरण अध्ययन विषय से संबंधित अस्पष्ट धारणाओं को उजागर किया है, जिसकी नीति निर्माताओं से लेकर निचले स्तर पर काम करने वाले हितधारकों ने अपनी अपनी समझ से विवेचना की। उनमें से कुछ पर्यावरण अध्ययन को विज्ञान, जबकि अन्य इसे मुख्य रूप से पर्यावरण शिक्षा के रूप में देखते हैं, जिसके फलस्वरूप ऐसे उदाहरण सामने आए हैं जहाँ राज्यों ने सामाजिक विज्ञान को एक अलग विषय के रूप में लागू किया। ऐसी अस्पष्ट अवधारणाओं को ऊपर से लेकर नीचे तक के स्तर पर काम करने वाले विभिन्न हितधारकों ने अपनी अपनी समझ से परिभाषित किया। इन सभी विभिन्नताओं और समस्याओं को दूर करने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने प्रारंभिक स्तर पर कक्षा तीन से पाँच के लिए पर्यावरण अध्ययन की जगह हमारे आसपास की दुनिया लागू करने की सिफारिश की है। यह बच्चों को उनके अनुभवों पर आधारित शिक्षा देते हुए एवं स्तर अनुसार सीखने की दक्षता और प्रतिफलों को अर्जित करने की ओर प्रोत्साहित करती है। साथियों, आप जानते होंगे कि पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों का बोझ भी एक ज़रूरी मुद्दा है, जिसे प्रारंभिक स्तर पर संबोधित करना बहुत ज़रूरी है।
नई शिक्षा नीति और स्कूली पाठ्यचर्या भी इस बात पर विशेष बल देते हैं। इसके साथ साथ 21वीं सदी की दक्षताओं को सशक्त बनाते हुए बच्चों के संपूर्ण विकास पर बहुत ज़ोर दिया गया है। इन सभी लक्ष्यों की पूर्ति के लिए शिक्षा में आईसीटी साधनों के भरपूर इस्तेमाल का भी दृढ़ता के साथ समर्थन किया गया है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2023 के अनुसार कक्षा तीन से पाँच में भाषा, गणित के साथ एक तीसरा विषय हमारे आसपास की दुनिया शामिल किया गया है। इसके साथ साथ अन्य विषय जैसे कला शिक्षा, शारीरिक एवं कल्याण शिक्षा को भी अनिवार्य किया गया है। इन दस्तावेजों के अनुसार कक्षा छह से व्यावसायिक शिक्षा को एक विषय के रूप में लागू करने की संस्तुति की गई है, परंतु प्रारंभिक स्तर पर इससे जुड़े बुनियादी कौशल सीखने के भरपूर अवसर देने की भी आवश्यकता है। साथियों, आप ये भी जानते होंगे कि क्रॉस कटिंग विषय जैसे कि भारतीय संस्कृति से जुड़ाव, मूल्य शिक्षा, पर्यावरण शिक्षा और समता एवं समावेशी शिक्षा को भी आसपास की दुनिया आसानी से संबोधित किया जा सकता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के सिद्धांतों पर आधारित बनाया गया यह वीडियो पैकेज बच्चों को उनकी क्षमताओं, रुचि के अनुसार सीखने सिखाने के अवसर देते हुए उनकी शैक्षिक प्रक्रिया में वृद्धि करने में योगदान देगा। यह प्रोग्राम टॉपिक आधारित न होकर थीम आधारित है। इसमें सरल से कठिन अवधारणाओं को ध्यान में रखते हुए इस तरह प्रस्तुत किया गया है जिससे बच्चे इन्हें अपनी आयु व रुचि के अनुसार आसानी से समझ सकें। यह विषय सामग्री इस तरह से बनाई गई है जिससे बच्चे न केवल उन्हें अपने दैनिक जीवन से जोड़कर देख पाएँ, बल्कि उनका भरपूर उपयोग भी कर सकें। इन सभी प्रोग्रामों को बच्चों की सामाजिक एवं सांस्कृतिक परिवेश के अनुरूप करने पर न केवल विषय वस्तु पर उनकी पकड़ मज़बूत बनती है, बल्कि साथ ही उनमें ज्ञान में भी बढ़ोतरी होती है। इसके अलावा हम जानते हैं किसी भी शैक्षिक क्रियाकलाप में छोटे बच्चों की ध्यान अवधि बड़ों की अपेक्षा कम होती है। इसे देखते हुए यह वीडियो 8 से 11 वर्ष के बच्चों का ध्यान अवधि के अनुसार ही बनाए गए हैं। यह वीडियो प्रोग्राम पाठ्य पुस्तकों में दी गई संकल्पनाओं एवं सरकारों का विस्तार करते हुए बच्चों को पाठ्य पुस्तकों के अलावा भी सीखने सिखाने के सार्थक अवसर प्रदान करते हैं। एनिमेटेड होने के कारण यह वीडियो प्रारंभिक स्तर के बच्चों के लिए आनंददायी होने के साथ साथ न केवल विषय संबंधी संकल्पनाओं एवं सरोकारों को समझने में सार्थक होंगे, जो कि पाठ्य पुस्तकों में दी गई हैं, अपितु बच्चों को उनकी रोज़ाना ज़िंदगी व परिवेश से जोड़ने में भी सहायक होंगे। यह प्रोग्राम हिंदी, अंग्रेज़ी व सांकेतिक भाषाओं में है, परंतु किसी भी क्षेत्रीय भाषा में भी इनका रूपांतरण आसानी से किया जा सकता है।
यह वीडियो संसाधन, आयु उपयुक्त, आनंददायी एवं बच्चों के कक्षा अनुसार दक्षताओं को संबोधित करते हुए उनके सर्वांगीण विकास में भी मददगार होंगे। जहाँ तक संभव हो सके अन्य विषयों जैसे कि गणित, भाषा, कला शिक्षा, मूल्य शिक्षा, भारतीय ज्ञान प्रणाली और व्यावसायिक पहलुओं संबंधी दक्षताओं को भी इनमें एकीकृत किया गया है। प्रोग्रामों का आईसीटी स्वरूप होने के कारण राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2023 के अनुसार पाठ्यचर्या के बोझ को कम करने में भी ये सहायक होंगे। साथियों, एक और महत्वपूर्ण बात है, ये प्रोग्राम शिक्षकों, अभिभावकों या अन्य बड़ों द्वारा और यहाँ तक कि छात्रों द्वारा भी अपनी सुविधा और सीखने या सीखने सिखाने की गति के अनुसार इस्तेमाल किए जा सकते हैं। वंचित छात्र जो विशेष रूप से कक्षा अनुसार प्रतिफलों को न सीखने के कारण पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं या स्कूल छोड़ देते हैं, उन्हें भी ये वीडियो प्रोग्राम अपनी गति और सुविधा के अनुसार सीखने के भरपूर अवसर देंगे। इसके अलावा सुनने में अक्षम छात्रों को सीखने में भी ये बहुत लाभदायक होंगे, ताकि वे भी साथ अपने साथियों के समान सीखने के स्तर पर पहुँच सकें। इन सभी वीडियो प्रोग्रामों का एक उद्देश्य सभी बच्चों को उनके संदर्भ, आधार, क्षमताओं और रुचि के अनुसार गुणवत्तापूर्ण सीखने के समान अवसर देते हुए एक समान शिक्षा को सुनिश्चित करना है। यह वीडियो प्रोग्राम करके सीखने वाले या अनुभव आधारित क्रियाकलापों जो कि कक्षा में बच्चों के साथ चर्चा करते हुए उन्हें कक्षा के बाहर भी सीखने सिखाने के भरपूर अवसर देते हैं। इसके अलावा ये वीडियो कक्षा में विभिन्न विधियों जैसे कि blended mode, flipped mode, online या ऑफलाइन मोड से सीखने सिखाने के दौरान भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। साथियों, यह बात भी ध्यान देने योग्य है कि यह प्रोग्राम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2023 में दिए गए सरोकारों जैसे अपने आप और स्वयं की सीखने की गति और क्षमता के अनुसार सीखना सिखाना और मूल्यांकन और मनन कौशल पर जोर देते हुए स्वसंचालित सीखने सिखाने पर बल देते हैं। सभी वीडियो प्रोग्रामों में विविध प्रकार के क्रियाकलाप जो कि बच्चों को अवलोकन, खोज, प्रयोग करना, चर्चा करना, अंतर ढूंढना आदि कौशल को सीखने के अवसर देंगे। इसके साथ स्वयं अपने हाथों से रचनात्मक और सृजनात्मक क्रियाकलाप करते हुए सौंदर्य बोध कौशल का विकास करने में भी ये मददगार होंगे। यह अवसर अकेले, खुद या छोटे या बड़े समूह में काम करते हुए बच्चों को आपसी सहयोग करने में भी बढ़ावा देंगे। इसके साथ साथ ये आकलन को भी सीखने सिखाने से अलग प्रक्रिया न देखकर शिक्षण अधिगम के साथ एक समग्र रूप से देखने पर भी बल देते हैं। इसके अलावा इन्हें पाठ्यपुस्तकों के एकमात्र संसाधन के रूप में इस्तेमाल होने के उपयुक्त विकल्प के रूप में भी देखा जा सकता है। इन वीडियो प्रोग्रामों को आप अपनी सुविधा के अनुसार या बच्चों की सीखने की गति के अनुसार कहीं भी रोककर दिए गए बिंदुओं पर चर्चा कर सकते हैं, जिससे बच्चों की संपूर्ण भागीदारी सुनिश्चित की जा सके। साथियों, आप स्वयं भी अपने छात्रों की ज़रूरत और क्षमता के अनुसार इन वीडियो में दिए गए क्रियाकलापों को उनकी क्षमता और रुचि के अनुसार इनमें परिवर्तन कर सकते हैं या नए क्रियाकलापों का भी निर्माण कर सकते हैं। आशा करती हूँ आप इन ई संसाधनों का सही इस्तेमाल करने में अपनी समझ बना पाए होंगे, जिससे इनके सही उपयोग से आप अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को और भी प्रभावशाली करने में सक्षम होंगे। चलते चलते एक और आग्रह है आपसे, एक वीडियो मसालों की पहचान जो प्रोग्राम है वो ज़रूर देखिएगा। ये आपको अन्य सभी वीडियो प्रोग्रामों को बच्चों की रुचि, स्तर व आयु अनुरूप इस्तेमाल करने में बहुत मदद करेगा। आप सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ।